हेलो गाइज, मैं बीजू स्वागत करता हूं आप ही के यूट्यूब चैनल Fantasy Jaguar में आप सभी का। उम्मीद करता हूं कि कल सभी का बढ़िया रैंक आया होगा मिनी जीएल और जीएल में। सब कुछ आपको क्लियर कट बताया था, टॉप 15 प्लेयर्स दिए थे जिनमें से मैंने आपको बोला था इनमें से आपको 11 प्लेयर मिल जाएंगे। साथ में 4 ही सीवीसी ऑप्शन मैंने दिए थे, ठीक है। मेरा 90 रैंक तक आया, सिर्फ 20 पॉइंटों से मेगा जीएल मिस हुआ। यहाँ पर हम बात करें तो हमारे एक यूजर्स का मिनी जीएल में फर्स्ट रैंक आया, ठीक है। मैंने आपको सब कुछ क्लियर कट बताया था। आप देखो मैंने कल कैसे क्या बताया था, यहाँ से आप देखिए टॉप 15 प्लेयर्स थे, यहाँ पर इजी से समझ में आ रहा है, 2 विकेट कीपर बताए थे मैंने आपको, सिर्फ 4 ही बैट्समैन के नाम दिए थे, ठीक है, 4 ऑलराउंडर के नाम दिए थे और मात्र 5 बॉलर्स के नाम मैंने यहाँ पर आपको दिए थे। अब मेरे को आप बताओ कि इनमें से आप 11 प्लेयर सेलेक्ट नहीं कर सकते। यार बहुत ईजी है, मैंने प्लेयर को आपको डिवाइड करके दे दिया किनमें से क्या लेना है, और ये आपको ये भी बताया कि कौन सा कॉम्बिनेशन आपको यूज करना है। ये देखो मेगा जीएल में सीवीसी थे भाई, टी टेन में इतना एनालिसिस बहुत होता है, कोई भी नहीं बताता है पूरा। आप किसी का भी टी टेन का एनालिसिस उठा के देख लेना, अगर मेरा जैसा आप लोगों को कोई बताता है। आज भी कुछ इसी प्रकार का मैं आपको बताऊंगा, वीडियो बिना स्किप किए पूरा कंप्लीट देखने की कोशिश करना, ठीक है। इसी के साथ में मैं आगे बात करूं तो सिर्फ मैंने आपको 2 ही कॉम्बिनेशन बताए थे जीएल के लिए। अब आप 4 बैट्समैन लेके जा रहे हो, मैंने बताया नहीं आप अपने क्यों चला रहे हो, ठीक है। देखो टी टेन रिस्की होते हैं, बट जीएल खेलोगे ना तो काफी बढ़िया रैंक आ जाए। आप लोग 2 टीमों से जीएल विन करना चाहते हो, मिनिमम कम से कम भी आपको 10 से 12 टीम बनानी चाहिए। अब जैसे मान लो मैं टॉप 15 प्लेयर देता हूं, आज मैं आपको टॉप 13 प्लेयर ही दूंगा। अब उनमें से आप 11 प्लेयर सेलेक्ट नहीं कर सकते हो तो फैंटेसी खेलना मेरे हिसाब से आप लोगों को छोड़ देना चाहिए, ठीक है। मतलब आपको अगर खुद की टीम पे भरोसा नहीं है, अब देखो बहुत से लोग ऐसे भी थे, मैं आपको दिखाता हूं। ये देखो गाइस, सभी की बहुत अच्छी अच्छी रैंक आई, आप लोग भी ऐसा बेहतरीन टीम बना सकते हो। ये देखो गाइस रिजल्ट आपके सामने है। देखो अब यार आप लोग एक एक टीम से जीएल मेगा जीएल विन करना चाहते हो, अगर ये टीम ये भाई ज्वाइन करता तो 7000 रुपए विन करता, ठीक है। मतलब यार खुद की टीम पे भरोसा ही नहीं है, मतलब हार हार के मतलब इतना परेशान हो गया। मतलब यार देखो जितने भी यूजर्स ने मैसेज किया सिर्फ एक एक दो दो टीम लगा रहे हैं। मैंने आपको बोला था 4 से 5 टीम आपको बनाना है, वो इसमें भी आपको मैंने बताया था। तो आज भी 6 से 7 टीमें बनाना और कंटिन्यू 3 मैचों में मेरे एनालिसिस टिप्स को फॉलो करना। ये नहीं है आज अगर फ्लोर फ्लॉप हो गई तो कल यूज नहीं करोगे, ठीक है। तो ऐसा मत करना, कंटिन्यू 3 दिन ट्राई करना, रिजल्ट आपको बेहतरीन देखने को मिलेगा, ठीक है। मैंने first T ten analysis video ही बनाया था कल आईपीएल के बाद, और धमाका मैंने कर दिया। और मैंने आपको मॉर्निंग में बता दिया था कि ज़बरदस्त यूनिक वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँगा। गाइस टॉस के बाद में जो भी फाइनल अपडेट मिलेगा उसका सीधा अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल अभी तक आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया तो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो वहां से आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो सकते हो। अगर टी टेन के ऐसे ही बेस्ट एनालिसिस वीडियो आपको चाहिए जीएल के लिए तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, ठीक है। या आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च कर सकते हो बीजू Fantasy Jaguars, ये मेरे ओरिजिनल चैनल है। यहाँ पर आपको मेरा मेन चैनल का लिंक मिल जाएगा जहां पर मैं स्मॉल लीग टीम प्रोवाइड करता हूँ। तो आप सीधा हम एनालिसिस स्टार्ट करते हैं आज के मैच का, कैसे क्या हो सकता है। तो अब हम बात करेंगे आईआरआर और BAW के बीच में खेला जाएगा Dream11 आइसले T10 साढ़े नौ बजे विंडसर पार्क में यह मैच होगा। वेस्ट इंडीज पिच रिपोर्ट की मैं बात करता हूं तो देखो पिच रिपोर्ट तो मैटर नहीं करता है, फिर भी देखो एवरेज स्कोर यहां पर 80 से 90 के बीच में हमें मिल रहा है। तो मतलब देखो हमें तो कैसे बॉलर्स मतलब कैसे प्लेयर को सीवीसी देना चाहिए जो मतलब दो ओवर भी डालता हो साथ में बैटिंग से भी पॉइंट दिलाता हो, ठीक है। तो यहां से तो हमें यही देखने को मिल रहा है कि दस ओवर में मतलब बॉलिंग को फेवरेट करेगा पिच, ठीक है। अब देखो आईआर की तरफ से फुल ओवर दो कौन डालते हैं, विंसेंट लुइस, क्लेमेंट्स और लेक्स, ठीक है। ये बैटिंग करने भी आते हैं नंबर चार पर, कल के मैच में देखा होगा तो आपने। और अदर जो एक से दो ओवर डालते हैं वो इनमें से डालते हैं, ठीक है। सुवियो एंड स्लेम, मैंने कल इसको बताया था आपको जीएल पिक करना है। अब देखो इसका एक लॉजिक पॉइंट मैं आपको बताता हूं, जब भी ये बंदा बॉलिंग करवाता है ये दो से तीन विकेट लेके जाता है, फिर जैसे ही इसका अगला मैच होता है ना इसको कैप्टन ओवर ही नहीं देता है, ठीक है। ऐसा पांच बार हो सकता है, हो गया है, पांच बार ऐसा हो चुका है, ठीक है। तो मैंने आपको ये फैक्ट्स बता दिया, तो इसको भी ध्यान में रखना, ऐसा नहीं है कि इसको हर टीम में आप ट्राई करो, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। गेलविन वालन की मैं बात करता हूं तो लास्ट दो मैचों में बॉलिंग नहीं की है। BAW की हम बात कर लेते हैं, कौन दो फुल डालेंगे। देखो BAW की ओर से फुल और दो डालेंगे मैरविन, ठीक है, क्रोटनी, डेलन और किसवंस, ठीक है। अदर्स एक से दो और कौन डाल सकते हैं, मोरल और फिबेन। अब देखो कॉम्बिनेशन की मैं बात करता हूं, ड्रीम टीम में कैसा आपको कॉम्बिनेशन बताना है, मतलब सेफ, मतलब जो भी बोलते हैं पांच से छह प्लेयर्स आपको लेके चलने हैं दोनों साइड से, मतलब बैलेंस प्लेयर के साथ चलना है। किसी टीम के पांच ले लिए तो इस टीम के छह ले लेना, जब BAW के आप छह ले रहे हो तो IRR के पांच प्लेयर आप ले सकते हो। तो यहां से आप देखो विकेट की सॉरी तीन विकेट कीपर के साथ जाइए, तीन बैट्समैन, दो ऑलराउंडर, तीन बॉलर्स के साथ आपको जाना है। या आप दो विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर या तीन बॉलर्स के साथ यहां पर जा सकते हो। दो जीएल टीम तो आपको बनाना ही है इस कॉम्बिनेशन के साथ, ठीक है। अब देखो दोनों ही टीमें अपना एच टू एच मैच खेल चुकी हैं। तो आईआरआर ने पिचानवे रन बनाए थे, BAW ने सत्तासी रन पे छह विकेट। रिंग जेम्स की हम बात कर लेते हैं, छत्तीस रन का पारी खेला, ठीक है। विंसेंट लुइस ग्यारह रन, एक भी विकेट नहीं लेके गए थे। डियोन बॉल्टन की हम बात कर लेते हैं, बत्तीस रन। क्लेमेंट की हम बात कर लेते हैं, दो विकेट निकाले। लेक्स ने दो विकेट, ट्राई से लेवलिंग एक विकेट निकाले। अब जेरविन की हम बात कर लेते हैं, इधर से तैंतीस रन का पारी खेला। मैरविन मैथ्यू दो रन जीरो विकेट। क्रोटनी की हम बात कर लेते हैं, नौ रन जीरो विकेट निकाले। मोरेल बॉल्टन एक विकेट, डेलन जोसेफ एक विकेट निकाले, ठीक है। तो ये इनका एस टू एच मैच था। देखो इन पे ज़्यादा अपने को फोकस नहीं करना, अपने को तो अपनी स्ट्रेटजी पे ध्यान देना कैसे क्या है। अब हम जानेंगे लास्ट नौ मैचों में कितने प्लेयर ने परफॉर्मेंस किया, ड्रीम टीम में कितने पॉइंट दिया। विकेट कीपर सेक्शन में हम बात कर लेते हैं। जेरविन की पहले मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में दस पॉइंट, पैंतालीस पॉइंट, अठहत्तर पॉइंट, एक सौ चौदह पॉइंट, मतलब बेस्ट पिक हो सकते हैं, काफ़ी बढ़िया पॉइंट यहाँ से हमें देखने को मिले हैं, ठीक है। सेलोन जॉर्जे की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट तीन मैचों से सॉरी चार मैचों से शानदार परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है इनसे। डॉन बॉन्टन देखो विकेट कीपर सेक्शन में विकेट कीपिंग करते हैं तो प्लस कैचिंग के हो गए पॉइंट और ओपनिंग करते हैं तो उसके पॉइंट हमें बेहतरीन दिला सकते हैं। लास्ट मैच में चालीस point, seventy nine point, second last match में छत्तीस पॉइंट, तो काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ से देखने को मिल रहा है। तो शॉर्टलिस्ट समरी में क्या तीनों ही विकेट कीपर हमारे लिए मस्ट पिक हो सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में हम नजर डाल लेते हैं एक बार। डेलरोय की हम बात कर लेते हैं, इतना खास हमें परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला इनसे, ठीक है। क्रोटने की हम बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में अट्ठावन पॉइंट दिए, उससे पहले छह पॉइंट, काफी बढ़िया पॉइंट दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ से प्लेयर की क्वालिटी का पता चलता है, काफी बढ़िया प्लेयर है और साथ में दो ओवर भी डाल रहे हैं, ठीक है। सोमय विलियमसन की मैं बात कर लेता हूँ, इतना खास परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिला है। किसावन की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच तीन मैचों की हम बात करें तो इतना खास परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिला है, ठीक है। साथ में हम बात करें ओवरऑल भी इतना अच्छा नहीं है। रिक जेम्स की मैं बात कर लेता हूँ तो इनका भी इतना खास नहीं है, ठीक है। शुरुआती दो मैचों में बढ़िया परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला था क्योंकि बैटिंग नंबर छः पे आता है इनका, ठीक है। शेरविन की मैं बात कर लेता हूं तो लास्ट मैच में दस पॉइंट, उससे पहले पैंतीस पॉइंट दिए थे, ठीक है। इतना बड़ा पॉइंट हमें देखने को नहीं मिला है। जोएल की मैं बात कर लेता हूं तो इतना खास इनका भी नहीं है। देखो यहाँ से दो पॉइंट, दस पॉइंट, चार पॉइंट दिए हैं, एक मैच में सैंतालीस पॉइंट है, ठीक है। स्वेन एंसलम की मैं बात कर लेता हूँ, देखो यहाँ पर हम बात करें तो इतना खास देखने को नहीं मिला था, कल के मैच में सिर्फ ग्यारह पॉइंट थे, ठीक है। लास्ट मैच में एक सौ पाँच पॉइंट दिए थे, मैंने आपको बताया भी था जीएल। तो इसका एक लॉजिकल जो पॉइंट है ना, ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। शॉर्ट लिस्ट समरी में क्या है, क्रोटनी और एंसलम हो गए, ठीक है। जोए डोनाल्ड जीएल पिक है, किसावन एक से दो ओवर बॉलिंग करते हैं, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेते हैं मैरविन मैथ्यू, ठीक है, काफ़ी बढ़िया पॉइंट हमें देखने को इनसे मिल रहे हैं, ठीक है। जेरेमी की मैं बात कर लेता हूँ तो इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है। डिगरे डेरिया गेस्टू की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में चौबीस पॉइंट, मतलब इनका भी इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है। विंसेंट लुइस काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लास्ट मैच में एक सौ सैंतीस पॉइंट देखे गए थे। तो ये बैटिंग भी करते हैं साथ में बॉलिंग भी करते हैं और बॉलिंग भी डेथ में डालते हैं जिससे विकेट मिलने के चांस इनको ज़्यादा रहते हैं। तो फर्स्ट बॉलिंग में तो आपको इनको सीबीसी देना है, ठीक है। गेरविन की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में इक्कीस पॉइंट दिए, उससे पहले फोर्टीन पॉइंट सॉरी चौदह पॉइंट दिए थे, ठीक है। उससे पहले बत्तीस पॉइंट, मतलब प्लेयर में क्वालिटी है, ठीक है। तो ध्यान रखना है ऐसे प्लेयर का। शॉर्टलिस्ट समरी में क्या Mervyn Matthew, Vincent Lewis, Jervin Marlin, ठीक है। तो बॉलिंग सेक्शन में हम नजर डाल लेते हैं एक बार। फिबेन का इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है, डेलन जोसेफ का भी इतना खास हमें देखने को नहीं मिला। लास्ट मैच में छह पॉइंट है, मतलब एक एक विकेट लेके जा रहे हैं, ठीक है। शुरुआती में काफ़ी बढ़िया बॉलिंग किया था, लास्ट चार मैचों की हम बात करें तो इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है। मोरेल बुल्टन की मैं बात कर लेता हूँ, लास्ट मैच में छह पॉइंट है, उससे पहले छत्तीस पॉइंट दिए थे, ठीक है। मतलब एक एक विकेट निकाल रहे हैं, पर लास्ट चार पांच मैचों की हम बात करें तो चार बार विकेट ले से एक बार विकेट लिया था। लेक्स की मैं बात कर लेता हूँ, कंटिन्यू परफॉर्मेंस अच्छा दे रहे हैं, यहाँ से आप देखिए एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को इनका मिल रहा है। ट्रैश लेबनिंग की मैं बात कर लेता हूँ, यहाँ से लास्ट मैच में अठारह पॉइंट थे, ठीक है, उससे पहले सोलह पॉइंट दिए थे। क्लेमेंट्स की हम बात कर लेते हैं, लास्ट मैच में दस पॉइंट है, उससे पहले इकतीस पॉइंट दिए थे। तो शॉर्ट लिस्ट समरी में क्या है, डेलन जोसेफ, लेक्स, ट्रैश है, तो इनको आप ट्राई कर सकते हो। फिबेन रिस्की जीएल पिक होंगे हमारे लिए। अब देखो मैं आपको फोर्टीन सॉरी ओनली चौदह प्लेयर बता रहा हूँ जीएल में आपको रोटेट करना है, इनमें से ग्यारह प्लेयर आपको लेना है। अगर आप लोग अभी भी टीम नहीं बना सकते हो तो मेरे भाई फैंटेसी खेलना छोड़ देना। और टेलीग्राम पर जो अपडेट होगा, ठीक है, देखो टीम तो रिस्की होगा, देखो टी टेन पे ये नहीं है कि मैं टीम दूँ तभी खेलोगे, तो फाइनल अपडेट मतलब कुछ चेंजेस होता है कि जैसे मैं आपको थर्टीन प्लेयर बता दूँ, ट्वेल्व प्लेयर बता दूँ या ग्यारह प्लेयर ही बता दूँ, तो वो चीज़ें आप ध्यान में रखना कि टॉस के बाद में जो भी अपडेट होगा ना वो टेलीग्राम पे आपको मिल जाएगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ है। अगर यूट्यूब चैनल पे आप नए तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। पहला विकेट कीपर सेक्शन में हम बात कर लेते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में जेरविन, सेलन जॉर्जे, डेन बोल्टन हो गए, ठीक है, तीन प्लेयर विकेट कीपर में। अब देखो यहाँ से हम बात करें तो चार प्लेयर हमें बैट, बैटिंग सॉरी पांच प्लेयर आपको मैं बैटिंग सेक्शन में दे रहा हूँ। जैसे तो यहाँ पे स्वे अंसलम और डेलरी लिवरपूल में से आपको किसी एक को लेना है, ठीक है। अब देखो जो ये लिवरपूल है तो ये देखो पहले नंबर आठ पर बैटिंग करने आता था, पर लास्ट दो मैचों से हम बात करें तो ये ओपनिंग कर रहा है, लास्ट दो मैचों से ये ओपनिंग कर रहा है, पर ओपनिंग में इतना खास परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिला इनके थ्रू। तो आज आप एक से दो टीमों में रिस्क लेके इनको ट्राई कर लेना, ठीक है। किसावन, जोएल, ठीक है, तो ये हो गए। अब ऑलराउंडर सेक्शन में हम बात कर लेते हैं मैरविन और गैरविन, विंसेंट लुइस, तो ये तीनों ही प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे। फिर हम बात कर लेते हैं बॉलिंग सेक्शन में चार प्लेयर आपको मैं बताऊं, देखो कुछ डिफरेंट हो सकता है, जैसे कोई एक ओवर डालने आ गया, अब देखो वो तो अनएक्सपेक्टेड हो जाएगा, वो एक ओवर में दो विकेट ले जाए, तो वो चीज़ें तो देखो लक पे चलता है। बाकी अगर स्टेजी से चले ना तो ये चार प्लेयर हमारे निकल के आ रहे हैं, फिबेन हो गए, डेलेन हो गए, लेक्स हो गए, ट्राई से लेवलेन हो गए, ठीक है। अब Dream11 selection percentage strategy की मैं बात कर लेता हूँ, इकहत्तर से लेकर सौ परसेंट के बीच में टोटल कितने आठ प्लेयर हैं, ठीक है। यहाँ से आप इनके नाम देख सकते हो। तो इनमें से छः से सात प्लेयर मस्ट पिक होंगे जीएल के लिए। हमें तो देखो जीएल टारगेट करना है और कम से कम भी दस से ग्यारह टीम आप लोगों को बनाना है।
इकतीस से सत्तर परसेंट के बीच में टोटल कितने प्लेयर है, चार प्लेयर, इनमें से एक या दो प्लेयर हमें ड्रीम टीम में मिल सकते हैं, ठीक है। जीरो से तीस परसेंट के बीच में टोटल है सात प्लेयर, इनमें से दो या तीन प्लेयर मस्ट पिक होंगे ड्रीम टीम के लिए, ठीक है। तो आपको कैसे, मतलब देखो आप किस प्रकार का मैच बना रहे हो, देखो एवरेज स्कोर अस्सी से नब्बे के बीच में है, तो यहाँ पर बॉलिंग को भी फेवर करना और साथ में देखो जैसे हमारे शुरुआत में विकेट पड़ते हैं तो मिडल ऑर्डर को आप ट्राई कर लेना, ठीक है। मेगा जीएल सीवीसी कौन होंगे आज के मैच के लिए, जेरविन हो सकते हैं, विंसेंट लुइस, ठीक है। क्रोटनी डिफरेंशियल होंगे, मेरविन मैथ्यू रिस्की सीवीसी होंगे और डिवन बोल्टन को आपको रिस्की सीवीसी बना सकते हो। तो ये मैंने पांच ऑप्शन दिए आपको सीवीसी के लिए, इजीली आप लोग ट्राई कर सकते हो। दस टीमों में पांचों सीवीसी को रोटेट करना, ठीक है। फोर्टीन प्लेयर आपको मैंने बताए हैं, साथ में मैंने सिलेक्शन परसेंटेज स्ट्रेटजी बताई है, उसके अकॉर्डिंग इजीली आप लोग टीम बना सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही एनालिसिस वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखना। जय हिंद दोस्तों।